270 लोग जो हजारीबाग से गिरफ्तार करके जेल भेजे गए थे, कुछ और लोग जो अन्य अलग अलग जगहों से गिरफ्तार करके जेल भेजे गए थे, BPSC ने अभी तक उन सभी लोगों को प्रतिबंधित नहीं किया है। आखिर BPSC ऐसा क्यों कर रही है? क्या TRE थ्री की पुनर्परीक्षा होगी? तो ये जो लोग 270 और अन्य लोग जो गिरफ्तार हुए पेपरलीक के मामले में, ये लोग जब पुनर्परीक्षा देंगे तो क्या ये लोग फिर से उसमें सेटिंग नहीं करेंगे? फिर से ये पेपरलीक नहीं करवाएंगे? BPSC भी इस पेपरलीक कांड में संलिप्त है और इन लोगों को संरक्षण दे रही है और इन लोगों से BPSC ने पैसा लिया है, BPSC के अधिकारियों ने पैसा लिया है। नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप कुमार। दोस्तों, bpsc tre 3 paper leak एवं धांधली सेटिंग के मामले में 270 लोग जो हजारीबाग से गिरफ्तार करके जेल भेजे गए थे, कुछ और लोग जो अन्य अलग अलग जगहों से गिरफ्तार करके जेल भेजे गए थे, BPSC ने अभी तक उन सभी लोगों को प्रतिबंधित नहीं किया है। आखिर BPSC ऐसा क्यों कर रही है? जब ये लोग धांधली सेटिंग पेपरलीक में संलिप्त पाए गए, इनको जेल भेजा गया, इसके बावजूद भी BPSC प्रतिबंधित क्यों नहीं कर रही इन लोगों को? जबकि पिछले साल कुछ अन्य परीक्षाओं में कदाचार में संलिप्त पाए गए कुछ लोगों को BPSC ने 2 साल, 3 साल, 5 साल के लिए प्रतिबंधित किया था। यहाँ तक कि TRE वन के समय जब कुछ अभ्यर्थी मीडिया में अपनी बातों को रख रहे थे और BPSC पे धांधली सेटिंग का आरोप लगा रहे थे, अपनी बातों को रख रहे थे, अपनी मांगों को रख रहे थे, तो पाँच सौ बिरासी अभ्यर्थियों को BPSC ने प्रतिबंधित कर दिया था, जबकि वो मीडिया में अपनी बात रख रहे थे। लेकिन यहाँ जब पेपरलीक में संलिप्त पाए गए हैं और पटना पुलिस ने, आर्थिक अपराध इकाई ने गिरफ्तार करके जेल तक भेज दिया, इसके बावजूद भी BPSC ने अभी तक प्रतिबंधित क्यों नहीं किया है? क्या TRE थ्री की पुनर्परीक्षा होगी? तो ये जो लोग 270 और अन्य लोग जो गिरफ्तार हुए पेपरलीक के मामले में, ये लोग जब पुनर्परीक्षा देंगे तो क्या ये लोग फिर से उसमें सेटिंग नहीं करेंगे? फिर से ये पेपरलीक नहीं करवाएंगे? अगर इनको पेपर नहीं मिलेगा, आंसर नहीं मिलेगा, तो कोई और तरीका अपनाएंगे, सेंटर मैनेज करेंगे या फिर बाद में ओ एम आर सीट रंगवाएंगे। किसी न किसी तरह से, किसी न किसी तरह से ये लोग धांधली सेटिंग करेंगे ही। आखिर BPSC इन लोगों को प्रतिबंधित क्यों नहीं कर रही है? BPSC अगर प्रतिबंधित नहीं कर रही है तो इसका मतलब यही माना जाएगा कि इस पेपरलीक में BPSC भी संलिप्त है और BPSC को इन लोगों ने पैसा पहुंचाया होगा, BPSC के अधिकारियों ने अधिकारियों को पैसा पहुंचाया होगा इन लोगों ने, तभी तो BPSC इन लोगों को प्रतिबंधित नहीं कर रही है। आखिर जब तक इन लोगों को प्रतिबंधित नहीं किया जाएगा जो पेपरलीक में संलिप्त पाए गए, तो फिर पुनर्परीक्षा कैसे सही से होगी? कैसे मान ले कि पारदर्शिता के साथ, निष्पक्षता के साथ TRE थ्री की पुनर्परीक्षा होगी? नहीं माना जा सकता। जब तक कदाचार में, पेपरलीक में, धांधली सेटिंग में संलिप्त लोगों को जो गिरफ्तार किए जा चुके हैं, जेल भेजा, भेजे जा चुके हैं, उन लोगों को BPSC प्रतिबंधित नहीं करती है, तब तक TRE थ्री की पुनर्परीक्षा निष्पक्षता, ईमानदारी और पारदर्शिता के साथ नहीं हो सकती। इसलिए हम ये मांग कर रहे हैं BPSC से कि जितने भी लोग bpsc tre 3 paper leak, धांधली सेटिंग या कदाचार के किसी अन्य मामले में गिरफ्तार करके जेल भेजे गए, उन सभी को BPSC अविलंब प्रतिबंधित करे, अन्यथा यही माना जाएगा कि BPSC भी इस पेपरलीक कांड में संलिप्त है और इन लोगों को संरक्षण दे रही है और इन लोगों से BPSC ने पैसा लिया है, BPSC के अधिकारियों ने पैसा लिया है और इसीलिए BPSC के ऊपर शिक्षा माफियाओं का दबाव है। इन जो लोग पकड़े गए पेपरलीक में उन लोगों का दबाव है और इसीलिए BPSC इन लोगों को प्रतिबंधित नहीं कर रही है। अगर BPSC ईमानदार है, अगर BPSC पेपरलीक में संलिप्त नहीं है, BPSC के अधिकारियों ने इन पेपरलीक में संलिप्त इन लोगों से पैसा नहीं लिया है, तो BPSC इन सभी लोगों को जो पेपरलीक, धांधली सेटिंग या कदाचार के किसी अन्य मामले में संलिप्त पाए गए, जेल भेजे गए, इन सभी को BPSC tre 3 परीक्षा से पहले प्रतिबंधित करे, तभी TRE 3 की जो पुनर्परीक्षा है वो पारदर्शिता, ईमानदारी और निष्पक्षता के साथ संपन्न होगी। अगर BPSC प्रतिबंधित नहीं करती है तो ये लाखों अभ्यर्थियों के साथ अन्याय होगा और TRE 3 की पुनर्परीक्षा ईमानदारी, निष्पक्षता और पारदर्शिता के साथ नहीं हो पाएगी। इसलिए हम ये मांग कर रहे हैं कि BPSC ये जो जितने भी लोग पेपरलीक, धांधली सेटिंग में संलिप्त पाए गए, जेल भेजे गए, इन सभी को प्रतिबंधित करे।